आपका यह अध्याय, आपका यह अध्याय कक्षा दसवीं का है, लेकिन कक्षा बारहवीं में यह अध्याय है। तो इस अध्याय के सभी प्रश्न कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं दोनों कक्षाओं के छात्रों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट अध्याय है। तो इस वीडियो को कक्षा दस के छात्र भी देखें और कक्षा बारहवीं के छात्र भी देखें। तो एक नज़र में हम देख लेते हैं इस वीडियो में हम आपको क्या बताने वाले हैं। ये देखें, हमने चित्र के द्वारा आपको समझाया है, इनके उत्तर भी बताए हैं। तो ये हम आपको अभी समझाने वाले हैं। ये आप देख रहे होंगे, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने आपको समझाया है। अब आपके सामने पहला प्रश्न आ गया है, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। तो आपसे देखो ये पूछा गया है कि जो अलैंगिक जनन है मुकुलन द्वारा होता है, तो ऐसा कौन सा जीव है जिसमें मुकुलन के द्वारा अलैंगिक जनन होता है? तो ईस्ट और हाइड्रा। ठीक है, तो दो जीव होते हैं, एक होता है आपका ईस्ट और एक होता है हाइड्रा। दोनों में मुकुलन द्वारा जनन होता है। इसको मुकुलन क्यों कहते हैं? क्योंकि किसी मतलब इसी इस तरह के जीव से मुकुल बन जाते हैं। आपके सामने कलका दिख रही है, इस तरह से मुकुल बन जाते हैं और वो पहले वाले जीव से अलग हो जाते हैं और एक नए जीव को बना देते हैं। ठीक है, तो आपसे सिर्फ इतना पूछा गया है कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, ऐसे जीव का नाम बताओ। तो ईस्ट और हाइड्रा। हाइड्रा आपका दिया नहीं, हो सकता है वार्षिक परीक्षा में ईस्ट ना लिखा हो, हाइड्रा लिखा हो। ठीक है, तो ईस्ट और हाइड्रा में मुकुलन द्वारा जनन होता है, इसे कहते हैं बडिंग, बड बोलते हैं, ठीक है, इंग्लिश में। अब आपका प्रश्न है, कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? ठीक है, तो आप सभी जानते हैं कि नर जनन तंत्र में कितने भाग होते हैं और मादा जनन तंत्र में कितने भाग होते हैं। तो मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है वो देखना है। तो देखो, मादा जनन तंत्र में अंडाशय होता है। तो देखो ये अंडाशय यहाँ अंडा बनता है, ठीक है। गर्भाशय, तो देखो ये गर्भाशय है और गर्भाशय में आप सभी जानते हैं, गर्भाशय में आप सभी जानते हैं जब भ्रूण आ जाता है तो यहीं पर विकास करता है, ठीक है। शुक्रवाहिका, तो देखो ये शुक्रवाहिका है तो ये शुक्राणु ले जाता है शुक्रवाहिका, ये कहाँ होती है? ये पुरुषों में होती है, ये पुरुष जनन तंत्र है। तो आपका यह उत्तर सही हो जाता है शुक्रवाहिका, ठीक है। तो आपका ये वाला सही हो जाता है, ठीक है। और जो है डिंब वाहिनी, तो डिंब वाहिनी जो है मादा जनन तंत्र का भाग है। तो देखो ये है आपकी डिंब वाहिनी, इसे ही बोलते हैं अपन अंड वाहिनी, ठीक है। तो आप अच्छे से समझ गए हैं कि आपसे पूछा है कि मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, तो सही उत्तर क्या है? शुक्र वाहिका मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। अब है पराग कोश में होते हैं। तो देखो पहले तो आपको शब्द पर ध्यान देना है क्योंकि शब्द में ही उत्तर छिपे रहते हैं। तो आपका शब्द है पराग कोश, ठीक है। तो जो कोश शब्द है, कोश माने होता है देखो थैला, ठीक है। पराग कोश, पराग माने पराग कण, पराग कण। तो यही उत्तर अपना अपना बन जाता है कि पराग कोश में होते हैं, पराग कण होते हैं, ठीक है। अभी पराग कोश होता क्या है वो अपन थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो आप सभी जानते हैं जो पुष्प होता है, पुष्प होता है उसमें दो भाग होते हैं, एक नर भाग और एक मादा भाग, ठीक है। तो जो नर भाग होता है वो आपका देखो यह है नर भाग, यह आपका नर भाग है, ठीक है, ये आपका नर भाग है, इसे अपन पुंकेसर बोलते हैं। तो इसका जो ऊपर का भाग है, इसका जो देखो ऊपर का भाग है ये अपना, ये होता है परागकोश, और यह दो पालियों में बटा होता है। यहाँ देखो, यहाँ पर देखो दो पालियों में बटा होता है, ठीक है। और इसमें क्या भरे हैं, यहाँ आपको पराग कोश लिखा हुआ देखो ये वाला पराग कोश लिखा हुआ, और इसमें भरे क्या हैं, इसमें भरे क्या हैं, इसमें क्या भरे हैं, ये ये पराग कण भरे हैं। तो पराग कोश में होते हैं पराग कण, ठीक है। अब है नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन की क्रिया कहलाती है। तो प्यारे बच्चों ये दो नंबर में भी प्रश्न आता है कि नर युग्मक, ये आपका देखो ये आपका नर युग्मक है और ये आपका मादा युग्मक है। तो नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन, संलयन माना होता है मिलना, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं निषेचन। ये दोनों मिल जाते हैं तो इसे बोलते हैं निषेचन, ठीक है। तो नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन की क्रिया कहलाती है निषेचन। और बच्चों जब निषेचन हो जाता है तो निषेचन के बाद जाइगोट बनता है, ये अपना जाइगोट हो गया, और जाइगोट के बाद प्यारे बच्चों भ्रूण बनता है। क्या बनता है? भ्रूण बनता है।
प्यारे बच्चों, अब आपके सामने प्रश्न है, अंडप का शीर्ष भाग क्या कहलाता है? तो प्यारे बच्चों, जो अंडप है पुष्प का मादा भाग होता है और शीर्ष होता है सिर भाग, शीर्ष माने होता है सिर भाग। ठीक है बच्चों, तो पुष्प का जो मादा भाग है उसे अपन अंडप बोलते हैं। एक रचना को अंडप बोलते हैं और बहुत सारे देखो, बहुत सारे अंडप हो सकते हैं एक पुष्प में। ठीक है, तो इसे बच्चों स्त्री केसर भी बोलते हैं। ठीक है, अब आपसे पूछा है अंडप का शीर्ष भाग, शीर्ष माने सिर, तो देखो ये आपका अंडप है, ये आपका अंडप है। अब अंडप का शीर्ष भाग, शीर्ष का भाग माने अग्रभाग, ये देखो ये आपका शीर्ष भाग है, ये अग्रभाग है। यहाँ क्या लिखा हुआ है? यहाँ लिखा हुआ है वर्तिकाग्र, इसको अपन वर्तिका भी बोलते हैं, इसको अपन वर्तिका भी बोलते हैं। तो वर्तिका का अग्रभाग वर्तिकाग्र, अग्रभाग क्यों कहा? क्योंकि उसने प्रश्न में पूछा ही है शीर्ष भाग। ठीक है, आप बात समझ गए ना। अंडप का शीर्ष भाग क्या कहलाता है? वर्तिकाग्र कहलाता है। ठीक है, और पूरी रचना को अपन अ, क्या कहते हैं? स्त्री केसर कहते हैं, अंडप कहते हैं। ठीक है, और देखो इसको और समझो बच्चों, तो देखो ये आपका पूरा है अंडप, ठीक है, ये आपका हो गया वर्तिकाग्र, और यहाँ से यहाँ तक की जो रचना है ये आपकी वर्तिका होती है। ठीक, कभी पूछ लिया जाए, ये आपकी वर्तिका होती है। ठीक है, और बच्चों जो अंडप का निचला फूला हुआ भाग होता है, देखो यहाँ देखो, यहाँ देखो, फूला हुआ भाग होता है, इसे अपन अंडाशय बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अंडाशय बच्चों। और अंडाशय से बच्चों फल बन जाता है, अंडाशय से फल बनता है। ठीक है, और आपसे पूछ लिया जाए कि बीजांड से क्या बनता है, तो बच्चों बीजांड से बीज बनता है, अंडाशय से फल बनता है। तो आप समझ गए बच्चों, अंडप का शीर्ष भाग क्या कहलाता है? वर्तिकाग्र, क्योंकि यह वर्तिका के ऊपर का भाग है, अग्र का भाग है, इसलिए इसे अपन इसे वर्तिकाग्र बोलते हैं। अब है अलैंगिक प्रजनन होता है। तो बच्चों आप सभी जानते हैं प्रजनन दो प्रकार का होता है। प्रजनन दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका लैंगिक और एक होता है आपका अलैंगिक। ठीक है, तो जो अलैंगिक प्रजनन जो आपका होता है वो कई प्रकार का होता है। ठीक है, तो उसमें एक आपका होता है दाब लगाना, एक आपका होता है दाब लगाना, इसको अपन लेयरिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेयरिंग बोलते हैं। तो जो ले दाब लगाना या इसे अपन लेयरिंग बोलते हैं, ठीक है, ये अलैंगिक प्रजनन होता है। अब बच्चों आपके सामने अगला प्रश्न है कि मानव में निषेचन कहाँ होता है। ठीक है, तो मानव में निषेचन कहाँ होता है? तो निषेचन क्या होता है? नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने को निषेचन कहते हैं। ठीक है, तो देखो बच्चों, यहाँ से यहाँ से जब अंडा आपको बताते जाते हैं तो देखो यहाँ से जब अंडा बन करके ऐसा यह पहुँचता है, ये होती है बच्चों फैलोपियन नलिका या अंडवाहिनी नलिका, समझना बच्चों। और यहाँ से बच्चों जो है, यहाँ से बच्चों जो है, यहाँ से जाता है शुक्राणु, ठीक है। तो जो यहाँ से यहाँ से अंडाणु गया और यहाँ से शुक्राणु गया, तो यहाँ पर होता है दोनों का मिलन, इसे बोलते हैं अपन निषेचन। तो नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन को निषेचन कहते हैं। यह होता कहाँ है वो आपसे पूछा गया है। तो देखो जब कोई चीज़ यहाँ पर बहन होती है, जब कोई चीज़ कहीं पर बहन होती है, देखो यहाँ से ये आपका बह रहा है, ठीक है, यहाँ से अंडा इधर आ रहा है, तो जो नलिका है नाम ही इसका है अंडवाहिनी, ठीक है। तो निषेचन कहाँ होता है? अंडवाहिनी नलिका में होता है। निषेचन कहाँ होता है? फैलोपियन ट्यूब में होता है, ठीक, अंग्रेजी में फैलोपियन ट्यूब कहते हैं। अब बच्चों आपके सामने प्रश्न है कि पुष्प के कितने भाग होते हैं, ठीक है बच्चों। तो पुष्प के मुख्यतः चार भाग होते हैं। तो कौन कौन से होते हैं? तो देखो दो तो हमने आपको पहले ही बता दिया, एक नर भाग होता है, एक मादा भाग होता है, ठीक है। तो देखो नर भाग जो है, तो नर भाग तो देखो बच्चों ये है, इसे अपन पुंकेसर कहते हैं, ठीक है। और बच्चों मादा भाग आपका ए है, इसे अपन अंडप कहते हैं। क्या कहते हैं? अंडप कहते हैं, स्त्री केसर कहते हैं। दो आपके हो गए। अब देखो बच्चों एक आपका ए भाग बचा है और बच्चों एक आपका ए बचा, तो इस तरह आपके मुख्य चार भाग हो जाते हैं। पुष्प के कितने भाग होते हैं? सही उत्तर है आपका चार। प्यारे बच्चों अब आपसे पूछा गया है कि बीजांड निर्माण करता है। तो देखो बच्चों हमने आपको बताया था कि परागकोश में क्या होता है। परागकोश में परागकण होते हैं। तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं कि आपको रटना नहीं पड़ता है, समझ के ही उत्तर निकल आता है। तो बीजांड निर्माण करता है, तो बीजांड से क्या बनता है? बीजांड से बच्चों बीज बनता है और अंडाशय से फल बनता है। इसके पहले हमने आपको बताया भी था। समझ गया उत्तर आप? बीजांड से निर्माण होता है बीज का। बच्चों अब आपके सामने है रिक्त स्थान। क्या है? सजीवों में अपने ही समान आकृति रूप के नए जीवों को उत्पन्न करने की क्षमता कहलाती है। क्या कहलाती है? तो देखो बच्चों, ये देखो, ये कोई जीव है, जीवधारी है, आप सब जानते हैं, ये माँ है और माँ से क्या बच्चा बना, उसी के समान बना। आंख भी हैं दो, नाक भी है, कान भी हैं, ठीक है, रंग रूप आकार अधिकतर समान होता है। तो देखो बच्चों, एक प्रश्न है आपका इंपॉर्टेंट कि जनन किसे कहते हैं, ठीक है। तो देखो, जनन जीवधारियों की वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा वह जीवधारी अपनी जैसी नई संतति उत्पन्न करते हैं, जनन कहते हैं। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि सजीवों में अपने ही समान आकृति रूप के नए जीवों को उत्पन्न करने की क्षमता जनन कहलाती है। आपको यहाँ लिखना था जनन। और आशा करते हैं आपको सभी उत्तर समझ में आ रहे हैं। इसी तरह सभी उत्तरों को जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।